हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel sociology classes पे। मैं राजपूत सनी आपका स्वागत करता हूं। तो जैसा कि आप जानते हैं प्रश्नों की सीरीज चल, चल रही है, तो आज देखते हैं उसके आगे का भाग। तो आइए देखते हैं। निम्नलिखित में से किसने कहा है कि सारी संस्कृतियां बसंत, ग्रीष्म, पतझड़, शरद के समान नियमित क्रमिक चरणों से गुजरती हैं? A J Toynbee, Oswald Spengler, S F S Sapir या एल क्रोबर के द्वारा। तो ओसवाल्ड स्पेंगलर का यह कथन है कि सारी संस्कृतियां एक नियमित क्रम बसंत, ग्रीष्म, पतझड़ एवं शरद के रूप में चलती हैं। अगला है, निम्नलिखित कथन में से कौन सा एक कृषक आंदोलन था? खिलाफत आंदोलन, ताना भगत आंदोलन, तेलंगाना आंदोलन या भील आंदोलन। तो इसका राइट आंसर सी हो जाएगा। जो तेलंगाना आंदोलन था वह एक कृषक आंदोलन था, जबकि ताना भगत एक जनजातीय आंदोलन है, खिलाफत आंदोलन एक क्षेत्र की आंदोलन से संबंधित है और भील आंदोलन भी एक जनजातीय आंदोलन है। तो राइट आंसर हमारा सी है। अगला, निम्नलिखित में से किस जनजाति ने झारखंड आंदोलन चलाया है? भील, बोडो, संथाल, बिरहोर। तो इसका राइट आंसर सी होगा, संथाल। तो इस पे करंट में एक प्रश्न पूछा जा सकता है कि भारत की वर्तमान राष्ट्रपति किस जनजाति से आती हैं? तो भारत की जो वर्तमान राष्ट्रपति हैं द्रौपदी मुर्मू जी, वह झारखंड की संथाल जनजाति से ही आती हैं। अगला, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। संस्कृतिकरण एक प्रक्रिया है, कैसी प्रक्रिया है? तो यह जो क्वेश्चन है इसमें थोड़ा डाउटफुल दिया है ऑप्शन और क्वेश्चन। यह नियमित विकास में परिवर्तन है, विषय का जननात्मक परिवर्तन है, या सांस्कृतिक संरचना में परिवर्तन है, या सामाजिक संरचना में परिवर्तन होती है। तो यहाँ पर जो विकल्प दिए हैं इसमें से केवल विकल्प नंबर एक सही है, बाकी गलत है और ऑप्शन यहाँ पर विकल्प गलत दिया है। सामाजिक संरचना में परिवर्तन नहीं होता है, व्यक्ति की सामाजिक परिस्थिति में परिवर्तन होता है। तो यहाँ पर केवल एक सही है संस्कृतिकरण के संदर्भ में। अगला, टी वेबलन द्वारा प्रतिपादित सामाजिक परिवर्तन का सिद्धांत निम्नलिखित में से कौन सा सही क्रम है? तो सही क्रम में इसका प्रयोग करना है। तो तकनीकी विकासवाद, कर्म कौशलवाद की सहज प्रवृत्ति और विचारधारा एवं आदत में परिवर्तन, यह तीनों क्रम में है, अर्थात सर्वप्रथम ए, उसके बाद ए, उसके बाद ए। तो राइट आंसर हमारा ए हो जाएगा।
निम्नलिखित में कृषक आंदोलनों पर विचार कीजिए, अर्थात कौन सा कृषक आंदोलन सब हुआ था। तो यहाँ पे सर्वप्रथम हमारा चंपारण आंदोलन हुआ था, उसके बाद खेड़ा आंदोलन हुआ था, उसके बाद हमारा तिभागा आंदोलन हुआ था। क्या? तिभागा। और उसके बाद नक्सलवाड़ी आंदोलन। तो राइट आंसर हमारा सी हो जाएगा। अगर आप इनके डेट्स और इनके बारे में विस्तृत जानकारी जाते हैं तो हमारे यूट्यूब चैनल पर जनजाति या किसान आंदोलन करके आपको एक वीडियो मिलेगा, आप उसे देख सकते हैं, जिसमें डिटेल जानकारी दी गई है कि यह आंदोलन कब, किसने और किस कारण से किया था। अगला सूची एक को सूची दो से सुमेलित कीजिए। दलित आंदोलन, नक्सल आंदोलन, चिपको आंदोलन। तो दलित आंदोलन का संबंध सीधा भीमराव अंबेडकर जी से है, यहाँ पे थोड़ा भीमराव साठ में दे दिया है। नक्सल आंदोलन जो था वह चारू मजूमदार से संबंधित है और चिपको आंदोलन का संबंध सुंदरलाल बहुगुणा जी से है। तो तीन दो एक, तीन दो एक, यह राइट आंसर हमारा सी हो जाएगा। अगला है, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। जो श्री नारायण गुरु स्वामी थे उनके द्वारा केरल में प्रारंभ किया गया श्री नारायण धर्म प्रतिपालन आंदोलन केंद्रित था। उनका विषय क्या था? तो वह दलितों के प्रवेश, विद्यालयों में प्रवेश प्रवेश की मांग कर रहे थे। तो सरकारी नौकरियों में आरक्षण से उनका कोई लेना देना नहीं था। वह अनुचित वंचित जातियों के लिए अनुसूचीकरण की बात कर रहे थे और मंदिर मार्गों में प्रवेश की बात उन्होंने कही है। तो ऑप्शन एक, तीन और चार या जो श्री नारायण गुरु धर्म प्रतिपालन था इसका प्रमुख विषय था। तो एक तीन चार, एक तीन चार हमारा इसका राइट आंसर हो जाएगा। जो भी यहाँ विकल्प में नहीं दिया है तो ऑप्शन नंबर डी के साथ जाएँगे। यहाँ पे तीन हम कर दे रहे हैं, तो एक तीन चार हमारा यह राइट आंसर है। अगला, निम्नलिखित कथनों में से कौन से वक्तव्य सही है? प्रौद्योगिकी में परिवर्तन होने से संस्कृति में परिवर्तन होता है, यह भी सही है। यह मार्क्स के अनुसार है कि प्रौद्योगिकी में परिवर्तन होगा तो संस्कृति में भी परिवर्तन होगा। दूसरा, संस्कृति में परिवर्तन होने से प्रौद्योगिकी में परिवर्तन होता है। तो यहाँ पर हीगल जिन्होंने वैचारिकी परिवर्तन को महत्वपूर्ण माना है तो उनका मानना था कि संस्कृति में परिवर्तन होने से प्रौद्योगिकी में परिवर्तन होगा और प्रौद्योगिकी में परिवर्तन होने पे प्रौद्योगिकी में परिवर्तन होता है, यह भी कथन सही है। तो यहाँ पे तीनों कथन सही हैं, तो राइट आंसर हमारा हो जाएगा डी, एक दो तीन। अगला है सामाजिक परिवर्तनशीलता निम्नलिखित में से कौन से कारक उत्तरदायी नहीं हैं? तो इसमें से कौन सा सामाजिक परिवर्तन के लिए उत्तरदायी नहीं है? मानव के व्यवहार में अनुकूलनशीलता, अर्थात मानव किसी अन्य संस्कृति से को अनुकूलित करेगा तो वह डेफिनेटली समाज में कुछ ना कुछ परिवर्तन लाएगा। अगर किसी व्यक्ति का नेतृत्व भी समाज में परिवर्तन ला सकता है, वहीं व्यक्ति की भूमिका के माध्यम से भी समाज में परिवर्तन लाया जा सकता है। जो धर्म है यह सामाजिक परिवर्तन की बात नहीं करता है, यह सामाजिक रूढ़िता की बात करता है। अर्थात धर्म एक स्थिर अवधारणा है, वह यथास्थिति बना रहना चाहता है जिस प्रकार से बना है। सामाजिक आंदोलन की अवधारणा की केंद्रीय मान्यता है। तो सामाजिक आंदोलन की अवधारणा की केंद्रीय मान्यता क्या होगी? लोगों द्वारा सामाजिक परिवर्तन की प्रक्रिया में हस्तक्षेप करते हैं। अगला है लोग संयुक्त कार्य के रूप में उपक्रम करते हैं या लोग औपचारिक संगठनों के माध्यम से मानव घटना की दिशा को प्रभावित करने का सामूहिक प्रयास करते हैं। तो यह तीसरा हमारा सबसे ज़्यादा अप्रोप्रिएट लग रहा है, तो राइट आंसर हमारा सी सी हो जाएगा। और यह विचारधाराओं का प्रसार है, तो सामाजिक आंदोलन में किसी विचारधारा के प्रसार के लिए नहीं होता है, यहाँ होता है औपचारिक संगठनों या अनौपचारिक संगठनों के माध्यम से भी। जब भी व्यक्ति किसी भी सामूहिक प्रयास के माध्यम से कोई आंदोलन करता है तो उसे सामाजिक आंदोलन कहेंगे। कोई व्यक्तिगत आंदोलन करता है, कोई एक अकेला व्यक्ति या करता है आंदोलन, तो उसे हम सामाजिक आंदोलन थोड़ी ना कहेंगे। इसका राइट आंसर हमारा सी हो जाएगा। यहाँ पे औपचारिक एवं अनौपचारिक दोनों संगठन हो सकते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा कथन सबसे अधिक सही है? सभी प्रकार के सामाजिक परिवर्तन सामाजिक उद्विकास हैं। विशेष प्रकार का सामाजिक परिवर्तन ही उद्विकास कहलाएगा। वह परिवर्तन जिसमें प्रगति होती है वह सामाजिक उद्विकास है, या सामाजिक परिवर्तन सामाजिक उद्विकास में कोई संबंध नहीं है। तो इसका राइट आंसर बी हो जाएगा। विशेष प्रकार का परिवर्तन ही सामाजिक परिवर्तन होगा। और भी परिवर्तन के कई गुण हो सकते हैं, विकास, प्रगति और प्रसार, यह तीनों भी परिवर्तन की श्रेणी में रखे जाते हैं। विकास जो है वह नियोजित होती है और प्रसार जो होती है कि एक स्टेज वाई, एक स्टेप से दूसरे स्टेप पे परिवर्तन होना प्रसार की होता है। विकास जो होता है वह नियोजित रूप से परिवर्तन को विकास के अंतर्गत रखते हैं। अगला है, निम्नलिखित में से भारत की पंचवर्षीय योजनाओं का मुख्य उद्देश्य कौन है? आर्थिक वृद्धि, आधुनिकीकरण, आत्मनिर्भरता, सामाजिक उद्भव। तो यहाँ पे ऑप्शन तीन तीन दिए हैं तो हमें तीन ही ऑप्शन चुनना है। पहला आर्थिक वृद्धि हो जाएगा, दूसरा आधुनिकीकरण होगा, तीसरा आत्मनिर्भरता। तो राइट आंसर हमारा सी हो जाएगा। अगर यहाँ पे एक ऑप्शन और चार भी दिया होता तो हम चार को भी चुनते कि सामाजिक उद्भव। सामाजिक उद्भव तो हुआ रहता है, लेकिन सामाजिक सद्भावना यहाँ पे होता तो ज़्यादा अप्रोप्रिएट रहता। अगला, निम्नलिखित में से सामाजिक परिवर्तन किसके द्वारा लाया गया था? जनसंपर्क माध्यमों से माध्यमों से या जैविक कारकों से या उपयुक्त नागरिक आपूर्ति से या स्वैच्छिक संगठनों से। तो सामाजिक परिवर्तन जो होता है वह एक सामूहिक प्रक्रिया है, हमने पीछे पढ़ा है। तो सामूहिक प्रक्रिया का निर्माण कहाँ होता है? जनसंपर्क के माध्यम से सामूहिक प्रक्रिया का निर्माण होता है। सामूहिक प्रक्रिया के माध्यम से सामाजिक आंदोलन होते हैं और सामाजिक आंदोलनों के माध्यम से सामाजिक परिवर्तन को लाया जाता है। अगला है, निम्नलिखित में से कौन सा कथन संस्कृति परिवर्तन को इंगित करता है? अनुवांशिक विशेषताओं में परिवर्तन, सामाजिक संरचना में बदलाव या पारिस्थितिकी एवं पर्यावरण में परिवर्तन, और अगला है जीवन शैली एवं व्यवहार के ढंग में परिवर्तन। तो यहाँ पे पूछा है सांस्कृतिक परिवर्तन को इंगित करता है, तो राइट आंसर डी होगा कि जीवन शैली एवं व्यवहार के ढंग में परिवर्तन को हम सांस्कृतिक परिवर्तन कहते हैं। संस्कृतिकरण के माध्यम से व्यक्ति जब उच्च परिस्थिति वालों की जीवन शैली को अपनाता है तभी हम उसे संस्कृतिकरण या सांस्कृतिक परिवर्तन मानते हैं। अगला है, कार्ल मार्क्स के अनुसार सामाजिक परिवर्तन का प्रमुख कारण है प्राविधिक आविष्कार, वर्ग संघर्ष, क्रांति या राजनैतिक परिवर्तन। तो कार्ल मार्क्स ने सामाजिक परिवर्तन कहाँ से होगा, कैसे होगा, किसको माना है? तो उन्होंने कहा कि सामाजिक परिवर्तन द्वंद्व से होगा या संघर्ष से होगा, वर्ग संघर्ष से होगा। उन्होंने कहा कि समाज में, सभी समाजों में वर्ग व्याप्त है और सभी समाज में दो टाइप के वर्ग पाते हैं, एक शासक एक शोषित। तो शोषित वर्ग आंदोलन में जब सामूहिक चेतना का विकास होगा तो वह वर्ग संघर्ष या आंदोलन करेगा, शासक वर्ग का विरोध करेगा, तब सामाजिक परिवर्तन आएगा। अगला है, युवा असंतोष का मुख्य महत्वपूर्ण कारक क्या है? परिवर्तित मूल्य, नवीन सामाजिक व्यवस्था में अभियोजित न होना, भविष्य में प्रगति की आशा का न होना या शिक्षा का उचित उपयोग का न होना। तो युवा असंतोष का मुख्य महत्वपूर्ण कारक क्या है? तो इसका राइट आंसर जो होगा वह बी हो जाएगा कि नवीन सामाजिक व्यवस्था में अभियोजित न होना युवा के में असंतोष का प्रमुख कारण है।
अगला है, तो अगला जो अंतिम प्रश्न है इसमें विकल्प जो है गलत दिया है, तो यह प्रश्न हम नहीं करते हैं। तो आज की वीडियो यहीं समाप्त करते हैं। वीडियो को लाइक एंड शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और डेली क्विज के लिए आप हमारे टेलीग्राम चैनल से जुड़ सकते हैं, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोवाइड करवाया जाएगा। और इस समय एग्ज़ाम के जस्ट तत्काल के लिए ज़्यादा से ज़्यादा क्विज करवाने का प्रयास किया जाएगा। तो वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।